हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? गाइस आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस हमारे पास है Splendor Plus Xtec एंड इसका मैं फुल रिव्यू देने वाला हूँ, जो कि गाइस यहाँ पर जो मेरी गाड़ी है वो मुझे लगभग दो मंथ अभी नहीं हुए हैं इस बाइक को लिए हुए एंड इसकी जो फर्स्ट सर्विस है वो हो चुकी है, जो कि चार पाँच दिन हो चुके हैं और मैं आपको दिखाऊंगा अभी कितनी चली हुई है मेरी गाड़ी, उससे भी आप अंदाज़ा लगा पाओगे। एंड गाइस यहाँ पर गाड़ी के बारे में आपको सारी कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि ये गाड़ी कैसी है, आपको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, और आपने ले ली है तो ये लेने का इससे आपको ये पैसा वसूल होता है कि नहीं होता, सारी कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। एंड यहाँ पर मैंने अपनी गाड़ी में क्या क्या काम करवाया फर्स्ट सर्विस तक, जो कि अभी डेढ़ मंथ लगभग हो चुका है, आप मान सकते हो। और मैं आपको सारा कुछ यहाँ पर रिव्यू देने वाला हूँ, इसकी प्राइस भी बताने वाला हूँ, मैंने ली थी तब कितनी थी और अभी कितनी है, तो आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है। सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर स्प्लेंडर प्लस का जो लोगो है हीरो का, वो थ्री डी मिल जाता है, इसके ग्राफिक्स हैं काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। एंड आप यहाँ पर नाम देख रहे होंगे वो भी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। एंड यहाँ पर ब्रांडिंग देख सकते हो Splendor Plus Xtec, और यहाँ पर देख सकते हो नंबर प्लेट है वो लग चुकी है, जो कि मैं फर्स्ट सर्विस कराने गया था तभी वो प्लेट आ चुकी थी। एंड गाड़ी का लगभग डेढ़ मंथ हो चुका है और अभी भी यहाँ पर गाड़ी है, हालांकि धूल मिट्टी आपको लग सकती है, देखने के लिए मिल सकती है। मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं रहता हूँ गाँव में, तो आपको एडजस्ट कर लेना, धूल मिट्टी बहुत ज़्यादा है गाँव में, तो आपको गाड़ी थोड़ा सा ओल्ड सा लग सकता है, बट इसकी जो यहाँ पर दिखाऊंगा कितनी चली हुई है उससे आप अंदाज़ा लगा पाओगे। एंड यहाँ पर गाड़ी की कंडीशन कुछ इस प्रकार से है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें आपको नया क्या मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं नई चीज़ की, नया इसमें क्या है। सबसे पहली बात यहाँ पर इसके ग्राफिक्स हैं वो चेंज है Splendor Plus Xtec में और नॉर्मल वाली स्प्लेंडर में। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी यहाँ पर यूनिक बाइक देखने को मिल जाती है। सेकंड बात, यहाँ पर इसमें डिजिटल मीटर है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा गाड़ी को अलग बनाती है। एंड अगर आप एक यूट्यूबर हैं, मेरी तरह ब्लॉगर वगैरह हैं, तो यहाँ पर एक लाख के अंदर की बाइक में फुल मज़ा ले सकते हैं ब्लॉगिंग का, जो कि आपका कैमरा होगा इस प्रकार से, और आपको रोड वो भी दिखाई देगी, और आपका डिजिटल मीटर वो भी चलता हुआ दिखाई देगा, और मेरा नाम है वो भी मैं लिखवा चुका हूँ, जो कि मैं एक यूट्यूबर हूँ। तो इस प्रकार से आपको ओनली पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ते हैं लगभग, और नॉर्मल वाली स्प्लेंडर से ये पाँच हज़ार रुपये महंगी है लगभग, और आपको फुल मज़ा दे देती है Splendor Plus Xtec में। डिजिटल मीटर मिल जाता है, ग्राफिक्स हैं वो न्यू मिल जाते हैं, जो कि आपके गांव में भी एक से दो ही बाइक आई होंगी Splendor Plus Xtec, तो आप इस बाइक को ले सकते हो। फिलहाल के मैं इसे ऑफ कर देता हूँ। अब आपको यहाँ पर और भी चीज़ें दिखा देता हूँ। यह चार्जिंग पॉइंट, जो कि ये तो सभी में आता है, नॉर्मल वाले में भी आता है, मैंने अभी इसे यूज नहीं किया है। जो कि मेरे पास डिवाइस है वो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, और ये आपके डिवाइस को चार्ज नहीं करता उतनी फास्ट। एंड यहाँ पर नेक्स्ट इसमें चीज़ मिल जाती है वो है इंडिकेटर, जो कि यहाँ पर देख सकते हो ट्रांसपेरेंट में आते हैं, और जो आपकी नॉर्मल स्प्लेंडर है उसमें थोड़े से येलो होते हैं। एंड यहाँ पर बाजार पे देख सकते हो ग्राफिक्स से काफ़ी ज़्यादा अलग चेंज है, हालांकि ये ग्राफिक्स इस पर सूट नहीं करता है, बट इसमें एक ग्राफिक्स देखने के लिए मिल जाता है, इसी से लोग पहचानते हैं ये एक्सटेक मॉडल है।
एंड यहाँ पर एक एलईडी लाइट मिल जाती है। इसका भी वैसे कोई मतलब नहीं है, बट इससे भी लोग पहचानते हैं। ये एक नया मॉडल है Splendor Plus Xtec का। ये होती है इससे शायद सामने से पहचान। वैसे पूरी भी गाड़ी में कोई भी चेंजेस नहीं है, सौ सीसी के अंदर का ही इंजन आता है, सेम बाइक है, बस ग्राफिक्स में चेंज है, इसी वजह से हमारी गाड़ी की पहचान हो जाती है। वरना डिजिटल मीटर हर कोई नहीं देख पाएगा सामने से, यहाँ पर गाड़ी पर बैठा होगा या गाड़ी के पीछे होगा उसी को डिजिटल मीटर दिखाई देता है। तो ये गाड़ी की सबसे पहली बात पहचान है। यहाँ पर इसका ग्राफिक्स, इसकी एलईडी लाइट, वैसे एलईडी लाइट को आप कस्टमाइज नहीं कर सकते, अपने हिसाब से ऑफ या ऑन नहीं कर सकते, ये ऑटोमेटिक सिस्टम है, ऑटोमेटिक यहाँ पर ऑन रहती है हमेशा गाड़ी चालू होने पर। और यहाँ पर ट्रांसपेरेंट यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, और इसमें कोई भी चेंज नहीं है। डिजिटल मीटर ही इसमें एक नया चेंज है, जो कि एक सबसे बड़ा चेंज यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर भी Splendor Plus Xtec यहाँ पर लिखा आता है, यहाँ पर भी एक चेंज देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करते हैं डिजिटल मीटर की। वैसे यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा इसमें सेल्फ आता है, I three S आता है, सारे फीचर मिल जाते हैं नॉर्मल स्प्लेंडर वाली में, सब कुछ टोटली है। देख सकते हो मैंने डिजिटली यहाँ पर मीटर ऑन कर दिया है। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा मेरा जो नाम है हेलो अनुज लिख के आ जाता है, और यहाँ पर पेट्रोल का सिंबल आ रहा है। ये माल फंक्शन लाइट है, जो कि आपकी गाड़ी ख़राब वगैरह होगी तो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। मेरी गाड़ी जैसे मैं स्टार्ट करूँगा सेल्फ है, ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। ये है पेट्रोल का, जैसे आपके डिवाइस में वो सॉरी आपके बाइक में पेट्रोल कम होगी तो ये ऑटोमेटिक ऑन रहेगा। जैसे कि देख सकते हो अभी भी लुप लुप कर रहा है, पेट्रोल गाड़ी में कम है। और साइड स्टैंड यहाँ पर देख सकते हो रेड वाला मिलक रहा है। तो ये है हमारे सिस्टम में। और यहाँ पर देख सकते हो गाड़ी मेरी चली हुई है नौ सौ अट्ठावन, यानी कि एक हज़ार किलोमीटर भी मैंने अभी गाड़ी को राइड नहीं किया है, जो कि लगभग डेढ़ मंथ आप मान सकते हो। गाड़ी को मैंने बहुत ही ज़्यादा कम यूज किया है। बस फर्स्ट दिन ही मैंने सौ से ऊपर गाड़ी चला दी थी, जो कि मैं काफ़ी दूर घूमने गया था। फर्स्ट दिन बाइक ली थी तभी सौ से, यानी कि सोचो एक दिन में ही सौ चला दी थी। और आज यहाँ पर एक हज़ार भी कंप्लीट नहीं हुई है, डेढ़ मंथ से ज़्यादा टाइम हो चुका है। यानी कि गाड़ी का ज़्यादा कुछ यूज नहीं करता हूँ मैं, नॉर्मली यूज है, जैसे मैं बाज़ार वगैरह जाना है, कहीं पर भी घूमने जाना है। और मैं आपको बताना चाहूँगा ये गाड़ी मैंने बाइक के घूमने मकसद से ही ली है, जो कि राइडिंग वगैरह करने के लिए। इसी वजह से मैं अभी सर्विस कराने गया था तो मैंने यहाँ पर नाम वगैरह लिखवा लिया था। अब जो कमी है सिर्फ हेलमेट और हेलमेट का माउंट जैसे ही लग जाएगा तो मैं सोच रहा हूँ ब्लॉगिंग करने की भी एंड ब्लॉगिंग भी करूँगा। जब डिजिटल मीटर लिए गाड़ी, डिजिटल मीटर वाली, तो ब्लॉगिंग का भी मज़ा लेना पड़ता है। इसके ये मिरर हैं, जो कि वैसे मिरर फोल्ड थे, बस मैं फर्स्ट सर्विस कराने गया था तभी मैंने मिरर को यहाँ पर अनफोल्ड करा दिया बैक साइड देखने के लिए, क्योंकि राइड करनी होती है तो बैक साइड के लिए भी यहाँ पर मिरर काफ़ी ज़रूरी है। तो वैसे मैं अपना रिव्यू दे चुका हूँ। अब मैं आपको बता देता हूँ फर्स्ट सर्विस में सबसे पहली बात, जब आप गाड़ी लेने जाओगे तो गाड़ी आपको अच्छा नहीं लगेगा। जब मैं फर्स्ट सर्विस कराने गया था तब से गाड़ी बहुत ज़्यादा स्मूथ एंड अच्छी चल रही है। सबसे पहली बात मैंने गाड़ी का पिकअप बढ़वाया था। सेकंड बात, जो गाड़ी के ब्रेकिंग सिस्टम थे ना, पूरा ब्रेक नहीं दबता था, ऑटोमेटिक लग जाता था। बट मैंने अब ब्रेकिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छे करवा दिए हैं गाड़ी को कंट्रोल करने के लिए। जैसे मैं ब्रेक लगाता हूँ पूरे ब्रेक दबते हैं सबसे पहली बात, और गाड़ी ये पूरी दब जाती है। ब्रेकिंग सिस्टम मैंने अपने मनपसंद करवा ली जब फर्स्ट सर्विस कराने गया था। इसकी क्लिच थी वो काफ़ी ज़्यादा ढीली थी, क्लिच भी सही करा चुका हूँ एंड टाइट वगैरह करा दिए।
और मैंने कोई हॉर्न वगैरह में चेंजेस नहीं कराया। और कुछ लोग कह रहे थे गाड़ी जो बीप करती है इंडिकेटर के टाइम, इंडिकेटर के टाइम ये बीप नहीं करती है, जो कि ब्लिंक करती है ओनली, तो वो मैं लगवाने जा रहा था बट मैंने वो लगवाया नहीं था। एंड फर्स्ट सर्विस कराई थी तो यहाँ पर इसमें मैंने ये लगा दिया था। इससे क्या होता है, धूल मिट्टी नहीं जाती इंजन पर, काफ़ी ज़्यादा धूल मिट्टी जा रही थी और ये गार्ड लगवा दिया था। ये वैसे जल चुका है, सभी लोगों का जल जाता है, मैंने इसका इंतजाम नहीं किया था तब से, अब जल चुका है। अब इसे मैं सोच रहा हूँ जल जाने दूँ, जब दूसरा लगवाऊँगा तब यहाँ पर एक कोई भी वो लगवा दूंगा एंगल, ताकि इससे टच ना हो। तो ये काम मैंने करवाया था फर्स्ट सर्विस में। और अब गाड़ी इतनी स्मूथ चल रही है, पिकअप है काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। जैसे मैं एक्सीलेटर देता हूँ ऑटोमेटिक गाड़ी उखड़ती है। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप इसे ताकत के लिए लेना चाहते हैं तो 100 सीसी के नीचे इंजन चलता है, 100 सीसी में आ जाता है, तो उतनी ज़्यादा ताकत नहीं है, बट आपको कोई भी शिकायत नहीं होगी स्प्लेंडर प्लस एक्सटेक में। आप इस बाइक में जा सकते हो एंड गाड़ी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ चलती है। और मैं इसकी फुल रेस वगैरह मैंने अभी नहीं देखी है, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ जैसे ही हेलमेट आ जाएगा, क्योंकि हेलमेट दो दो हज़ार रुपये का रहा है, काफ़ी ज़्यादा खर्चा कर चुका हूँ ऑलरेडी मैं, जो कि बाइक वगैरह लेने के बाद सर्विस कराने गया था तो इसमें काफ़ी ज़्यादा मैंने काम करवाए थे, नाम वगैरह लिखवा लिया था, नाम प्रिंट हुआ था ओनली चालीस रुपये में, जो कि आप देख सकते हो। आपको कैसा लग रहा है ये भी कमेंट करके बताना। हालांकि मैंने उससे बोला था छोटा नाम निकालने के लिए, बट काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है। बट नेक्स्ट टाइम और भी छोटा निकलवाने की कोशिश करेंगे, ताकि जो सभी चीज़ें हैं ना, जो डिस्प्ले पर नाम ना आए अच्छे से। तो गाइस यहाँ पर ये था मेरा रिव्यू। एंड गाड़ी लेने के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप पछताओगे नहीं। कुछ लोग कह रहे हैं गाड़ी बेकार है, ऐसा कुछ नहीं है। फर्स्ट सर्विस भी करा चुका हूँ और फर्स्ट सर्विस कराने के बाद तो मेरा एक्सपीरियंस है काफ़ी ज़्यादा बेहतर हुआ पहले से, क्योंकि पहले मेरे ब्रेक वगैरह सिस्टम समझ में नहीं आ रहा था। और और क्या होता है ना, गाड़ी सर्विस सेंटर पर खड़ी रहती है, ऑयल वगैरह ज़्यादा ओल्ड हो जाता है, तो आप क्या करोगे, सर्विस सर्विस कराने जाओगे तो आप बोल देना ऑयल भी चेंज कर दो, तो आपका गाड़ी का पिकअप है ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाएगा फर्स्ट सर्विस कराने के बाद। वैसे आपको पता है गाड़ी स्प्लेंडर प्लस के यहाँ गोदाम में काफ़ी ज़्यादा खड़ी रहती हैं और ऑयल वगैरह उनका चेंज नहीं हो पाता। आप यूज करोगे, चेंज वगैरह कराओगे ऑयल वगैरह, ऑटोमेटिक पिकअप है हाई हो जाएगा। और उनसे बोल भी सकते हो ब्रेकिंग वगैरह आपको कुछ कमी लग रही है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है बेहतर हो जाएगा। बट आप डिजिटल मीटर में ही जाना। अब मैं इसकी आपको बता देता हूँ प्राइस। सबसे पहली बात, मैंने ये ई एम आई पे लिए, जो कि डाउन पेमेंट है तेईस हज़ार रुपये जमा किए था। एंड जो इसकी जो कैश प्राइस थी वो पचानवे हज़ार सौ रुपये थी। मैं जब लेने गया था, मैंने ये मार्च बाईस मार्च को लिए दो हज़ार तेईस में, तो आप समझ सकते हो कितनी डेट हो चुकी है। एंड ये बाईस मार्च को ली थी मैंने दो हज़ार तेईस में ही, इसी साल बाईस मार्च को। तब यहाँ पर इसकी पचानवे हज़ार सौ रुपये रेट थी कैश लेने पर। अभी यहाँ पर दो हज़ार रुपये से पंद्रह सौ रुपये बढ़ चुके हैं। किसी किसी जगह यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये बढ़े हैं शोरूम में, किसी जगह दो हज़ार, यानी कि दो हज़ार रुपये तक आपको, जैसे पचानवे सौ थी, अब आपको सतानवे हज़ार रुपये तक यहाँ पर कैश में पे करने पड़ सकते हैं। इसका जो रीज़न है वो ये है, मैंने मार्च में गाड़ी ली थी, अप्रैल के बाद यहाँ पर दो हज़ार रुपये बढ़ चुके हैं। और ई ट्वेंटी की भी ब्रांडिंग आ चुकी है, जो कि देख सकते हो मेरा यहाँ पर ई ट्वेंटी की ब्रांडिंग नहीं है। अब आप लेने जाओगे तो ई ट्वेंटी की, जो कि ट्वेंटी परसेंट एथेनॉल से चलने वाली है आपकी यहाँ पर बाइक। तो पता नहीं इनका क्या सिस्टम होता है, एथेनॉल वगैरह से पेट्रोल वगैरह से होती है, पता नहीं क्या क्या सिस्टम है। बट दो हज़ार रुपये से प्राइस है बढ़ चुकी है। और आप जितना लेट करोगे उतनी प्राइस आपको बढ़ता बढ़ती जाएगी, क्योंकि किसी ज़माने में स्प्लेंडर प्लस है साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे यहाँ पर अब एक लाख से ऊपर भी निकल सकती है इस साल, पता नहीं, कुछ कहा भी नहीं जा सकता है। तो आप जितना जल्दी हो सके ले लो अगर आपको लेनी है। एंड एक्सपीरियंस है काफ़ी बेहतर है। अब यहाँ पर अगर आप डाउन पेमेंट पर लेना चाहते हैं, मैंने तेईस हज़ार रुपये जमा करके ली थी, आप यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये तक जमा करके ले सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, आपके मन के हिसाब से जमा नहीं होंगी। सबसे नीची रेट आपको जो भी पड़ेगी तेईस हज़ार, पच्चीस हज़ार वो आपको जमा करने पड़ेंगे। अगर आपके पास तीस हज़ार हैं तो वो जमा नहीं करेगा, अगर आपके पास पैंतीस हज़ार हैं तो वो भी आपको जमा नहीं करेगा। वो वो अपने ओपिनियन देगा। सबसे पहली बात, जितना डाउन पेमेंट होगा उतना आपको बता देगा कि आपको इक्कीस हज़ार देने हैं या बाईस हज़ार देने हैं। अगर आप ज़्यादा करना चाहते हैं तो आपके पास दो ही ऑप्शन है, या तो आप चालीस हज़ार जमा करो या उससे ऊपर जमा करो, यानी कि आपके तीस हज़ार पैंतीस हज़ार रुपये वो नहीं लेगा। या तो आपके पास फुल होना चाहिए, वो बताएगा। अगर आपको ज़्यादा डाउन पेमेंट जमा करना है तो चालीस हज़ार करो डायरेक्टली, या यहाँ पर जितना नॉर्मल है पूरा तेईस हज़ार या बाईस हज़ार जो भी आपका पड़े ई एम आई के साथ सबसे कम डाउन पेमेंट वो आपको जमा करना पड़ेगा। तो ये है डाउन पेमेंट का सिस्टम, जो कि आपको अपने हिसाब से देखना है कि आपके पास पैसा कितना है, उस हिसाब से आप डाउन पेमेंट कर सकते हो। तो मैंने आपको सारे कुछ अपना रिव्यू दे दिया, इसकी प्राइस है बता दी, दो हज़ार रुपये से आपको बढ़ के मिल सकती है। एंड मैंने पचानवे हज़ार सौ रुपये में परचेस की थी, अब यहाँ पर सत्तानवे हज़ार के लगभग आपको देखने के लिए मिलेगी, जो कि मैं यहाँ पर सर्विस कराने गया था तब मैंने इसकी प्राइस है वो देखी थी। इसीलिए मैंने आपको दो प्राइस बताई है, कहीं पर पंद्रह सौ रुपये बड़े होंगे, कहीं पर दो हज़ार, यानी कि दो हज़ार से कहीं पर ज़्यादा नहीं बड़े होंगी। तो इसका आप यहाँ पर देख लेना और आप जितना हो सके जल्दी बाइक ले सकते हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much. अगर आपको बाइक में और भी कुछ यहाँ पर चाहिए, कुछ और आप देखना चाहते हैं, इसकी रेस कितनी है या यहाँ पर इसका माइलेज कितना है, तो आप कमेंट कर सकते हो।